लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव की बात करें तो अब Haryana में ज्यादा समय नहीं रहा है। लोकसभा चुनाव का भी एक साल बचा है, तो वहीं Haryana में विधानसभा चुनाव की बात करें तो डेढ़ साल बचा है। ऐसे में कैसी तैयारी है जननायक जनता पार्टी की? हमारे साथ पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सरदार Nishan Singh हैं, उनसे बातचीत करते हैं। Nishan Singh जी, किस तरह की तैयारी है, क्योंकि ज्यादा समय नहीं बचा है, सभी लोग लगभग चुनावी मोड में आ चुके हैं।
हमारी पार्टी का स्लोगन है कि हमारी फौज कभी बैरक में नहीं जाती, हमेशा फील्ड में रहते हैं। तो ये स्वभाव हमारे नेताओं का भी है और कार्यकर्ता भी उसी तरीके से उनको आदत पड़ गई कि हम फील्ड में रहते हैं। अभी रिसेंटली डॉक्टर अजय सिंह जी हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष 22 के 22 जिलों में जाकर के आए हैं, मैं भी उनके साथ था। और अब भी कार्यक्रम आज बनाएंगे हम बैठ करके कि डिप्टी सीएम साहब भी उसको जिला लेवल पे या हल्का लेवल पे पूरे Haryana का भ्रमण करेंगे, अपने साथियों से मिलेंगे। तो चुनाव हो या ना हो, तो हमारी पार्टी का तो ये ध्येय रहता कि लोगों के बीच में रहें, तो वही उसी स्पीड से चल रही है।
इंडियन नेशनल लोकदल एक यात्रा निकाल रही है, अभय सिंह चौटाला यात्रा निकाल रहे हैं। हर रोज दावा किया जाता है कि जननायक जनता पार्टी का ये कार्यकर्ता इनेलो में शामिल हो गया। कैसे देखते हैं आप पहले यात्रा को और जो जननायक जनता पार्टी के टूट करके कार्यकर्ता इनेलो में जा रहे हैं?
देखिए, यात्रा तो उनको मुबारक हो, हर पार्टी यात्रा निकालती है, मैं उसके बारे में तो कुछ कहूंगा नहीं, लेकिन 20 विधायक जिस व्यक्ति को जनता ने दिए हों वो एक पे आ जाए, ये परफॉर्मेंस रही 5 वर्षों की कि 20 से एक पे आ गए। अगर वो भी दावा करते हैं कि आज अच्छा खासा नेतृत्व है हमारा, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर अजय सिंह चौटाला जी, डिप्टी सीएम साहब दुष्यंत जी, हमारा कोई व्यक्ति टूट करके इंडियन नेशनल लोकदल में जाएगा तो ये तो सपने की बात है। अब उनको देखना है कि हम अपना दल कैसे बचाएंगे, जो 20 से एक पे आ गया, आगे क्या हशर होगा ये तो वक्त बताएगा।
लेकिन एक बात दबी जुबान के अंदर आपके कार्यकर्ता कहें या प्रदेश में कहें कि कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार पर लगाम लगी है क्या? क्योंकि लगातार यही बात होती है कि सरकार के अंदर भ्रष्टाचार खूब हो रहा है, कार्यकर्ताओं के काम नहीं हो रहे लेकिन भ्रष्टाचार खूब हो रहा है। आप क्या कहेंगे इस पर?
सरकार में तो दो दल हैं, भारतीय जनता पार्टी भी है, जननायक जनता पार्टी भी है, और मैं संगठन का व्यक्ति हूं, मैं ज्यादा उस पर तो चर्चा नहीं करूंगा, लेकिन माननीय मुख्यमंत्री जी का और उप मुख्यमंत्री जी का हमेशा प्रयास रहता है कि बेहतर प्रशासन लोगों को दिया जाए।
दोनों ही दलों की बात।
तो ऐसी ग्रीवेंसेज, ऐसी बातें तो कहीं ना कहीं कुछ 10-5% नेगेटिव सोच होती है। मैं समझता हूं कि सरकार गठबंधन में अच्छी चली है और बाकी का समय भी अच्छा बढ़िया ढंग से पूरा करेंगे। ग्रीवेंसेज भी लोगों की पूरी करने का प्रयास किया है सरकार ने।
तो थोड़ा बहुत ये चर्चा तो चलती है।
मेरा आखिरी सवाल राहुल गांधी को लेकर के है कि जिस तरह से राहुल गांधी की सदस्यता रद्द हुई है, उसके बाद कांग्रेस सड़कों पर है, सत्याग्रह कर रही है, आंदोलन कर रही है, आप लोग कैसे देखते हैं उसे?
देखिए, माननीय न्यायालय का मामला है, उस पर टिप्पणी करना तो शायद अच्छा नहीं होगा, लेकिन ये परिपाटी कहीं ना कहीं माननीय स्वर्गीय इंदिरा गांधी के टाइम के समय भी ऐसी बातें रही कि जो विपक्षी दल थे उनको ऐसा फेस करना पड़ा। शायद उसी का कुछ परिणाम होगा या एक परिपाटी है, तो मैं ज़्यादा उस पर नहीं कुछ कहूँगा।
धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ सरदार Nishan Singh, जो कि जननायक जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि जिस तरह ओम प्रकाश धनखड़ ने कहा है, समय आने के ऊपर जो है गठबंधन है उसके ऊपर विचार किया जाएगा। पांच साल के लिए गठबंधन था, वो सुचारू रूप से चल रहा है। वहीं राहुल गांधी की जहां तक बात है तो राहुल गांधी के मामले पर उनका यही कहना कि कोर्ट का मामला है और स्वर्गीय जो इंदिरा गांधी है उनका भी जब वो प्रधानमंत्री थी तो विपक्ष के प्रति कैसा रवैया था वो सब लोग जानते हैं। कैमरामैन संदीप के साथ अंकित उदानी, News18 चंडीगढ़।